नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan ELECTRICAL. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि over current protection, short circuit protection and जो overload प्रोटेक्शन जो होता है उन सब के बीच में डिफरेंस क्या होता है। सो, ये जो है वो हम एक एग्जाम्पल के साथ समझने वाले हैं, जिससे ये कॉन्सेप्ट समझने में बहुत ही आसानी होगी। सो सपोज ये जो पूरा सेटअप है वो एक प्रोसेस सेटअप है जिसको फंक्शन करवाने के लिए ये जो मोटर एंड पंप का सेट रहता है, मतलब कि ये पंप एंड मोटर सेट जो है वो ये पूरा प्रोसेस को हैंडल करता है और उसको रन करने का काम करता है। तो गाइस क्या है कि हमें हमारी जो induction motor रहेगी वो डायरेक्टली कपल रहेगी कोई ना कोई मैकेनिकल डिवाइस से। तो ये जो मैकेनिकल डिवाइस है जिसके साथ electrical मोटर कनेक्टेड है, और electrical मोटर को जो एनर्जी चाहिए वो electrical एनर्जी जो है वो डायरेक्टली ये केबल के थ्रू सबस्टेशन में से आती होगी। तो यहाँ पे गाइस मैंने पूरा सबस्टेशन नहीं दिखाया, बट सबस्टेशन का एक मॉड्यूल दिखाया है, ये जो आउटगोइंग फीडर है वो। तो ये आउटगोइंग फीडर में से केबल निकल के डायरेक्टली induction motor में आएगा। induction motor जो है वो रोटेट होगी और ये जो पंप सेट है उसको रोटेट करेगी, और उसकी वजह से क्या होगा कि पूरे के पूरा जो सिस्टम जो है वो वर्किंग में आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से पूरा सेटअप रहता है। सो फ्रेंड्स, अब चलिए पहले बात करते हैं कि overload प्रोटेक्शन क्या है। सो सपोज फ्रेंड आप ऐसा समझिए कि ये जो पूरा प्रोसेस है वो रन होता है ये पंप और induction motor का जो सेट है उससे। तो ये जो induction motor जो है उसका रेटिंग जो है वो 30 किलोवाट पावर रेटिंग है और उसका फुल लोड करंट 52 एम्पियर है। तो गाइस क्या होगा कि ड्यूरिंग नॉर्मल कंडीशन क्या होगा कि ये मोटर पे जो लोड होगा वो रेटेड करंट या तो फिर उसका जो रेटेड पावर है उससे कम ही रहेगा, यानी या तो फिर अप टू उसका जो रेटिंग है उतने तक का उसका लोड रहेगा, यानी कि 30 किलो वोट लेगा पावर या तो फिर 52 एम्पियर तक का करंट लेगा, उससे ज्यादा करंट इसमें नहीं जाएगा नॉर्मल कंडीशन पे। बट सपोज समहाउ कहीं पे भी फॉल्ट हो गया, चाहे वो मैकेनिकल मशीन में यानी कि ये पंप से पंप में कुछ प्रॉब्लम आ गया, या तो फिर प्रोसेस साइड कोई चोकिंग है या फिर कोई भी और दिक्कत हो सकती है, उसकी वजह से ये जो प्रोसेस है वो ज्यादा पावर डिमांड करने लगी। उसकी वजह से क्या होगा कि मोटर जो है वो मोटर पे लोड बढ़ने लगा, और ये मोटर जो है वो सक्षम है कि वो 30 किलोवाट तक का ही, अ, पावर जो है वो सप्लाई कर सकती है। बट उसके ऊपर लोड बढ़ने की वजह से क्या होगा कि वो 30 किलोवाट से ज़्यादा लोड लेना स्टार्ट कर देगी, और उसकी वजह से क्या होगा कि उसका जो rated ampere 52 ampere rated है उससे ज़्यादा करंट, यानी कि 52 से ज़्यादा, वो शायद 60 एम्पियर भी हो सकता है, 65 भी हो सकता है, मतलब कि 52 एम्पियर से ज़्यादा करंट लेना स्टार्ट कर देगी मोटर सबस्टेशन में से। और उसकी वजह से गाइस क्या होगा, ये जो कंडीशन गाइस हुई वो बोलते हैं ओवरलोडिंग कंडीशन। तो फ्रेंड्स इस टाइप के overload से प्रोटेक्ट करने के लिए मोटर में overload प्रोटेक्शन दिया रहता है कि अगर हमने ये overload कंडीशन से मोटर को प्रोटेक्ट नहीं किया तो क्या होगा गाइस कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ये जो मोटर है उसका रेटिंग फिक्स होता है, जब भी सिस्टम डिजाइन हुआ तब उसका रेटिंग फिक्स होकर उस टाइप का ही मोटर मंगवाया जाता है, यानी कि ये मोटर 30 किलोवाट का है और 52 एम्पियर का है, तो उसके अंदर का इंसुलेशन जो हुआ होगा वाइंडिंग में वो भी उस उस टाइप का ही होगा। और अगर हम overload पे मोटर को, मोटर को चलाते हैं तो क्या होगा कि motor over a period of time क्या होगा कि उसका इंसुलेशन फेल हो जाएगा और मोटर जो है वो बंद हो जाएगा। तो ऐसा ना हो, उसके लिए हम क्या करते हैं कि induction motor में overload प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। अगर मोटर का रेटिंग जो है वो स्मॉल रेटिंग की मोटर है, यानी कि लेस देन 22 किलोवाट का मोटर है, तो उसमें हम directly bimetallic relay, overload relay, BMR relay जिसको बोलते हैं, वो लगा देते हैं। और अगर उसका रेटिंग मोर देन 22 किलोवाट है तो फिर उसमें हम क्या करते हैं गाइस कि माइक्रो कंट्रोलर बेस कोई भी एक relay लगाते हैं और जो कंटिन्यूसली मॉनिटर करता रहता है कि मोटर की कंडीशन कैसी है, वो overload है या फिर अंडर नॉर्मल कंडीशन है। सो अब चलिए बात करते हैं कि short circuit प्रोटेक्शन क्या होता है। फ्रेंड्स सेम ही एग्जांपल के साथ हम ये समझने वाले हैं कि short circuit प्रोटेक्शन क्या होता है। सो फ्रेंड्स ये जो मोटर है उसके अंदर वाइंडिंग रहेगी और केबल के अंदर भी कुछ इस तरह से तीनों फेज रहेंगे और वो डायरेक्टली मोटर के टर्मिनल ब्लॉक्स पे इस कुछ इस तरह आके कनेक्टेड होते होंगे। और बट अगर बाई चांस कोई भी रीजन की वजह से कुछ इस तरह दो फेज शॉर्ट हो गए या तो फिर तीनों फेज शॉर्ट हो गए तो उसको phase to phase short circuit बोला जाता है। और अगर कोई या तो फिर कोई फेज अर्थ के साथ कनेक्टेड हो गया तो उसको earth fault बोला जाता है। इस टाइप की कंडीशन हुई, यानी कि जो आपका लाइव कंडक्टर है वो आपस में तीनों शॉर्ट हो गए या तो फिर बिटवीन शॉर्ट हुए या तो फिर अर्थ के साथ शॉर्ट हुए, तो उस टाइप की जो कंडीशन हुई उसको हम short circuit बोलते हैं। सो ये जो short circuit कंडीशन है वो तो मोटर के इनसाइड भी हो सकती है और या तो फिर केबल के इनसाइड भी हो सकती है। जब भी उसका इंसुलेशन फेल होगा उस टाइम पे ये कंडीशन हो सकती है। Short circuit कुछ इस टाइप का होगा तब वेरी हाई अमाउंट करंट जो है वो वहां पे फॉल्ट पॉइंट पे ड्रॉ होगा। ये जो अमाउंट ऑफ करंट होगा वो एक्सट्रीमली हाई अमाउंट में होगा, यानी कि किलो एम्पियर तक का ये करंट जो होगा। सो फ्रेंड्स ओवरलोडिंग में तो क्या होगा कि ओवरलोडिंग में उसका रेटेड करंट है उससे थोड़ा ज्यादा करंट जाएगा, यानी कि 52 एम्पियर का रेटेड है तो मतलब वो 52 से ज्यादा जा सकता है, 60 एम्पियर 65 एम्पियर तक का करंट जा सकता है, उसको ओवरलोडिंग बोलते हैं। बट short circuit में तो क्या होगा कि extremely high amount of current जाएगा, यानी कि किलो एम्पियर में करंट जो है वो फॉल्ट पॉइंट पे फ्लो होगा। तो जब भी इस टाइप का फॉल्ट होता है उस टाइम पे हमें equipment को प्रोटेक्ट करने के लिए short circuit प्रोटेक्शन देना पड़ता है। फ्रेंड्स स्मॉल रेटिंग की जो मोटर रहती है उसमें हम HRC fuse प्रोवाइड करते हैं, यानी कि हाई रेटिंग करंट कैपेसिटी जो फ्यूज होता है उसको हम वो यूज करते हैं। अगर गाइस आपको एचआरसी के फ्यूज के HRC fuse के बारे में जानना है तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है थ्री डी एनिमेशन में, तो वो आपको समझने में आसानी होगी। अगर आप देखना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड अगर लार्ज रेटिंग की मोटर है तो फिर क्या होगा गाइस कि उसमें हम HRC fuse तो यूज करेंगे ही, बट साथ में माइक्रो कंट्रोलर बेस्ड relay भी यूज करेंगे जो short circuit प्रोटेक्शन से भी हमारे equipment को प्रोटेक्ट करेगा। तो फ्रेंड्स आपके माइंड में भी क्वेश्चन आया होगा कि स्मॉल रेटिंग की मोटर में सिर्फ HRC fuse और लार्ज रेटिंग की मोटर है उसमें दोनों चीज क्यों? तो गाइस उसका मैं आपको आंसर दे देता हूँ कि कोई भी अगर आपको पूछे तो ऐसा बताना है कि जो प्रोटेक्शन, कोई भी equipment का जो प्रोटेक्शन है उस पर जो कॉस्ट होता है जब भी वो डिजाइन होता है या तो फिर जब भी हम उसको इंप्लीमेंट करते हैं तब उसका जो कॉस्ट है वो equipment का 5%, मतलब कि आपका induction motor का जो कॉस्ट है उसका 5% ही आपको यूज करना है। अगर आप स्मॉल रेटिंग की मोटर में माइक्रो प्रोसेसर relay लगाओगे, HRC fuse लगाओगे, सब कुछ लगाओ, तो क्या होगा कि उसका कॉस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा। और प्रोटेक्शन में, प्रोटेक्शन सिस्टम में क्या है कि आप जो 5% से ज़्यादा उसका कॉस्ट नहीं दे सकते। अदरवाइज क्या होगा कि मोटर की भी, मोटर की जितनी वैल्यू होगी उससे ज़्यादा वैल्यू तो आपके relay की और आपके जो पूरा प्रोटेक्शन सिस्टम की हो जाएगी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए सिर्फ ओनली लार्ज रेटिंग की मोटर जो रहती है, यानी कि मोर देन 22 किलोवाट की मोटर रहती है, उसमें ही माइक्रो कंट्रोलर बेस्ड relay लगाया रहता है। सो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं ओवर करंट के बारे में। तो गाइस हमने पहले overload एंड short circuit के बारे में तो देख लिया, बट ओवर करंट क्या है? तो गाइस ओवर करंट जो है वो क्या है कि over current friends overload and जो short circuit है वो सब पार्ट है ओवर करंट के, यानी कि ये सब चीज जो हुई, ये सब प्रोटेक्शन जो हुए, ये सब ओवर करंट के बेसिस पे ही है। मतलब कि उसकी जो रेटेड करंट है, ओवर करंट का जो सब पार्ट बोले उसमें ही overload आता है। और same way short circuit current है वो भी गाइस क्या है, short circuit जो है वो भी गाइस क्या है कि वो एक part of overload over current ही है, क्योंकि उसमें भी ज्यादा करंट ही जा रहा है। तो ये ओवर करंट जो है, सो ओवर करंट जो है वो एक मेन थिंग है, और ओवर करंट होने की जी वजह ये दो पार्ट है, यानी कि overload एंड short circuit है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि overload, short circuit and over current उन तीनों में क्या डिफरेंस है।